हेलो फ्रेंज, वेलकम टो ए 24 नॉलिजे ओविशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रादस्थान लोग सेवा आयोग, रादस्थान पब्लिक सर्विस कमिशन की नियू रुकुर्में नॉटिफिकेशन के फॉर्म फिलब के बारे में, तो फ्रेंज यहाँ पर आप इसमें कैसे आविधन कर सकते हैं, क्या इसका प्रोसीजर है, अपलाई करने का, उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में, तो फिर आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी जाएंगे, तो वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, जोबरास्ता.com क महाँ पर जाकर भी आपको अपलाई का लिंक मिल जाएगा, बात करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आपको जो SSO पोर्टल है, यहाँ पर लॉग इन और रडिस्टेशन का ओप्शन मिलता है, रडिस्टेशन करना बहुत सिंपल है, हमने कई वीडियो में पहले बात कर चुके करेंगे और आपका जो लोगिन आईडी और पासवर्ट है वो आपको मिल जाएगा, और उसके बाद आप दिये के लोगिन सेक्शन से लोगिन कर सकते हैं, इसके लिए आपको यहाँ पर जो आपकी SSO आईडी या यूजर नेम जो आप करेंगे, आप जो पासवर्ट बनाए आपको अधर एप्स का ओप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, सारी जो ओप्शन से वो आपके सामने आ जाएंगे, आप यहाँ पर फ्रेंस इस फॉर्म को फिल करने के लिए जो आईकन आपको सर्च करना है वो है आपका रिकुर्मेंट पोर्टल, तो आप इस डैस्बोर्ड है जो कि स्टेट रिकुर्मेंट पोर्टल है, यह आपका ओपन हो जाएगा, अगर आप यहाँ पर आरेस्थां के कैंडिएट है या फिर अधर स्टेट कैंडिएट है तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आप रिस्टेशन करके इस पोर्टल के जो सुईदा है वो लेक्चरार संस्क्रत एजुकेशन 2020 RPSC की वैकेंसी है, तो इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं स्कूल लेक्चरार पोस्ट के लिए तो अपलाई नाओ का जो लिंक है वो आपको यहीं पर दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे, अब आप से यहाँ पर एक पूस्ता है क लिस्त देखने को मिल जाएगी, आप जिस भी सब्जेक्ट में इसको अपलाई करना चाहते हैं, उस सब्जेक्ट पर आप क्लिक करेंगे, और आपका जो यह फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा, सबसे पहले यहाँ पर बीसिक जनकरी आपको फिल करनी होगी, जैसे आपक तो आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ फिल करेंगे, आपका जो फादर नेम है वो आप यहाँ फिल करेंगे, इसके बाद आपका जो मदर नेम है वो आप यहाँ फिल करेंगे, आपका जेंडर आप सलेट कर सकते हैं, आपकी डियो भी डियो भी है वो आप सलेट कर सकते ह अधर स्टेट केंड़ेट से ही फॉर्म को फिल करते हैं तो सिर्फ जनरल ही यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे जनरल में एक option आपका और आएगा यहां पर जो है EWS का यदि आप EWS में आते हैं तो yes कीजिए नहीं तो आप इसमें no कर सकते हैं इसके बाद है इसपेसली एबल कैटिगरी पीच केंडियेट के लिए ज़िए आप इनमें से दिए के किसी भी कैटिगरी में आते हैं ठीक है नहीं तो आप नौट एपलिकेबल भी कर सकते हैं माली जब कोई भी यहां पर एक option आप select कर लेते हैं इसके बाद यहां पर आपकी जो इसपेसली एबल कैटिगरी है वह आपकी यहां ओपर हो जाएगी मतनब सब कैटिगरी वह आप यहां select कर सकते हैं कुछ कैटिगरी में आपके स्क्राइब की सुईधा भी आप से पूछी जाएगी कि आप इसक्राइब के लिए नहीं चाहिए अगर चाहिए तो yes, no, आप कर सकते हैं और अगर आप स्क्राइब चाहिए तो आप स्वेम लेकाएंगे या डिपार्टमेंट से कहेंगे कि स्क्राइब का वो सुईधा है वो आपको दे तो आपने अकोडिंग आप यहां पर सलेक्ट कर सकते हैं आपका जो हैं यहां लिस्ट दी गई है इसमें से सलेट कर सकते हैं आपका मेरीटल स्टेटस मेरीड है सिंगल है अपने अकोडिंग जो भी है वह स्लेट कर लेंगे Merit Candidate के लिए यहाँ पर एक options है वो है आपके यहाँ पर जीवित बच्चों की संख्या आप यहाँ पर 162002 से पहले और बाद में पैदा हुए बच्चों की संख्या देनी है तो यह bond before है यह bond after है मालिजे पहले आपके कोई भी बच्चा नहीं है पर बाद में एक बच्चा है तो आप यहाँ पर एक के एंट्री कर देंगे अगर पहले भी एक है और बाद में भी एक है तो आप यहाँ पर इस तरह से करेंगे दो की एंट्री हो जाएगी तो यह friends से तभी आप एंटर करें अगर आप यहाँ पर यहाँ पर फिल करने के बाद आपको यहां मिलता है आपके अपके अप्याइन नबर का ओप्शन तो आपका जो भी मोबई नंबर है आपके मेल आइडी अरहर कार्ड पास्पोर नंबर भामाशा आइडी जो भी एविलेबर है वो आपडे दीजिए बागी जो red star वाला option है वो आपको fill करना ज़रूरी रहेगा इसके बार है applying for किस के लिए apply कर रहे हैं किस district के लिए apply कर रहे हैं आपका जो परिक्षा जिला है वो कौन सा लिना चाते हैं तो आप वो select कर सकते हैं अगर आप शैडूल एरिया से आते हैं तो आप yes कर सकते हैं नहीं तो no करेंगे जो कि TSP एरिया होते हैं अगर TSP एरिया नहीं पता है आप description में या फिर आप जो Google है उस पर जाएंगे वहाँ पर search कर सकते हैं रारस्तान TSP एरिया उसकी list आपको मिल जाएगी आपका address क्या है? Correspondence address क्या है? तो आपका पूरा address आप यहाँ पर लिखेंगे पहली लाइन यहां mandatory है इसके बार आपका जो state है वह आप state यहां फिल करेंगे आपका district फिल करेंगे आपका जो city या village है वह आप यहां फिल करेंगे आपका pin code फिल करेंगे और आपका phone number भी नेस्ग कौन सा है आपका घ्रह जिला कौन सा है अगर लगता है आप किस देज से इस्थापिशे है घ्र और है गर किस देज से थापित हैं वो अपनाट कर सकते है नहीं था आप इसमें कर देखे स OP इसे special category section है इसमें जो जो category में आप applicable है यस कर सकते हैं मालिज आप एक serviceman है yes कर दीजिए service type आपका क्या है retired है या फिर इसके लाबा इन service है तो आप बता सकते हैं और इसके बार आपका क्यों भी government department या public undertaking में employee है तो आप यस कर सकते हैं department का नाम लिख सकते हैं नहीं तो नो करेंगे NCC credit है तो यस करके यहाँ पर आपकी कब से कब तक आप NCC credit रहे हैं उसकी जानकाई दे सकते हैं प्रिजनर है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं इसके अलावा फ्रेंस यहाँ पर मौदुदा राज्य सरकार, state government के करमचारी हैं तो यस यह लो आप यहाँ पर दे सकते हैं अगर आपकी पारिवारिक आय धाय लाग से कम है तो friends आप यहाँ पर yes कर सकते हैं और आपसे पूछेगा कि you have selected income less than धाय लाग अगर आप यहाँ पर इसको yes करते हैं तो friends आपको आय प्रमान पत्र भी शो करना होगा बाद में जब भी आपसे यह मांगेंगे अगर आप नहीं है आपकी डायलाग से कम आप यहाँ पर no कर सकते हैं इसके लावा अगर आपके पास यहाँ पर कोई भी extra additional category में आप applicable है आप select कर लीजिए नहीं तो इनको blank छोड़कर आप nestic कर दीजिए इसके बार आपका जो qualification section है यह open होगा और इसमें fill करने से पहले आपक सिक्षा सास्तरी वह आप यहाँ पर fill कर सकते हैं अपनी सुईदा के according तो सबसे पहले secondary के लिए फैंस आप चाहें तो आपकी subjects हैं जैसे आप यहाँ पर कॉमा लागा कर जो भी subjects है वह आप लिख सकते हैं इस तरह से नहीं तो 10 के लिए आप all general subjects भी लिख देंगे all general subjects का हैं अगर बात करें 12 के यहाँ पर तो आप सकूंट में आपकर जो भी बॉर्ड का नाम है वह आप इन में फिल कर देंगे इसके बार friends आपका आएगा role number का option तो आपका जो भी role number है वो आप यहाँ fill कर सकते हैं इसके बार result आपका CGPA है CGPA grade है तो grade अगर percentage है percentage जो भी है उसकी entry आपको यहाँ पर करनी होगी और आपके उत्रीन होने का वर्ष आपका क्या है वो आपको यहाँ पर देना होगा तो यह आप यहाँ fill कर देंगे ऐसे ही 12 के लिए ऐसे ही graduation के लिए ऐसे ही PG के लिए आपके पास BA है आपके पास सिक्षा शास्त्री है उसके equivalent है या फिर को अधर जो आपके पास qualification है उसकी जनकारी आपको इस section में fill करनी होगी यह fill करने के बाद friends नीचे आपको experience section दिया गया है वैसे यहाँ पर experience का requirement नहीं है पगर आपको experience है आप कहीं पर अढ़ाते हैं आपने कहीं organization में काम किया है उसकी जनकार देना चाहे तो आप दे सकते हैं आपके अनुभव का प्रकार क्या है कब से कब तक आपने काम किया automatic यहाँ पर आपकी year of service आजाएगी आपके employer मतलब organization उस संगठन का नाम क्या है जहाँ पर आप काम करते हैं इसके बाद है रोजगर का प्रकार आपका रोजगर का प्रकार regular है अगर यह नहीं बता है तो normally आपकी salary है उसके according आप यहाँ पर लिख सकते है बाकि आपकी pay slip होती है उस पर आपको detail मिल जाएगी nature of duties क्या है मतलब आप क्या काम करते हैं उस पद पर रहते हुए और जिस पद पर आप काम करते हैं पर नाम क्या है वो designation में आपको लिखना होगा इसके बार यहां पर upload करने के कोई भी जरुत आपको नहीं है और सीधे ही आप यहां से इसको nest कर सकते हैं इसके बार जो nest option है यह आपके application form में यहां पर आपकी basic जानगारी है जैसे आपका photograph हो गया आपका signature हो गया यह आपको upload करना है और jpg format में upload करेंगे पचास से सो के बीकर साइज आपके photo कर रहेगा डस से पचास के बीकर साइज आपके signature कर रहेगा body mark में अगर कोई भी visible body mark आपके है कोई भी निशान है cut का, burn का तो फ्रेंच से यहाँ पर photo and signature अप्लोड करने के बार उसका जो preview है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाता है और इसके बार आप यहाँ से इसको nest कर सकते हैं इसके बार फ्रेंच सबसे important जो point है वो है आपके application प्रिवीव गा यह option बहुत important है क्योंकि आपने कोई भी अगर गलती की है आप सही कर सकते हैं submit करने के बाद भी friends आपको बाद में edit का option मिलेगा पर उसमें आपके extra fees लगेगी तो friends आप यही पर अपनी details को check कर लें आपके नाम से लेकर आपके जो photo sign और body mark तक जहां तक आपने detail को fill किया है वो सभी options को आप चेक कर लें अगर सभी details सही है तो ही आप आगे process करें उसके बाद friends जब आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपका जो fee status है अभी आपको यहाँ पर show नहीं कर रहा है आप यहाँ declare करेंगे और यहाँ पर update करना चाहें तो update कर लीजिए नहीं तो यहाँ पर pay fee पर click कीजिए इसके बाद friends आपका जो यह application form है यह आपका open हो जाएगा जिसमें friends आपकी जो basic जानकारी है details है वो आपको show करेंगी और यह जानकारी verify करने के बाद आपको यहाँ pay fee क option मिलेगा आप इस पर click करेंगे इसके बाद friends आपका emitter online payment system जो की portal है आपका वो आपका open हो जाएगा आप net banking यूज करते हैं आप net banking का कोई भी आप portal select कर सकते हैं aggregator पर जाकर भी आप यहाँ से आपका जो bank है वो आप select कर सकते हैं और यह bank name नहीं है यह है friends आपके यहाँ पर option debit card और net banking तीनों ही option आपके आजाते हैं बाकी के options भी आपको देखने को मिलेंगे बाकी कोशिश कीजिए आप net banking debit card और credit card इनके ही माध्यम से payment करें आप यहाँ पर उनकी कार की details फिल करें net banking में अपने bank को select करें credit card में अपने कार की details फिल करें make payment करें जैसे ही आपका payment verify होग आपको दोबारा से home page पर redirect कर देगा और आप इसका जो final printout है वो निकाल कर अपने पास से रख पाएंगे और friends माली जी अगर वो payment verify नहीं होता है तो आपको 1-2 घंटे wait करना है और दोबारा जब आप login करेंगे और my application section पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो print का option है वो मिल जाएगा तो friends यहाँ पर मैंने आपको सभी डेटल बता दी है रास्तन पब्लिक सर्विस कमिशन के school lecturer संस्कत education 2020 का online form कैसे आप फिल कर सकते है step by step process के बारे में हमने बात की इस वीडियो में और यह आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो like, subscribe and share जरू कीजिए और देखते आये 824 knowledge and the last thanks for watching